सलीम हमेशा ही पिता के अलफाजों की तोहीन करते आये थे जिस कारण उन्हें 14 वर्षों तक अपनों से दूर रहना पड़ा शायद इसलिए ही उनका अपने परिवार से ज्यादा लगाव नहीं था कुछ समय बाद सलीम को वापस बुलवाया गया और उनके आने की खुशी में लाहोर में जश्न रखा गया इस जश्न में मुझरा एक प्रकार की नृतिकला होना था जिसके लिए नादिरा को बुलाया गया नादिरा एक कनीज अर्थात नाचने वाली थी जिसका हुस्न देखते ही बनता था उसकी खूपसूरती से किसी की निगाहे हटती नहीं थी नादिरा का हुस्न जितना खूपसूरत था उतना ही खूपसूरत उनका नृति था उनकी इसी अदा और कौशल को देखकर अकबर उन्हें अनारकली नाम से नवाजा था अनारकली मतलब के सुन्दर खिला हुआ फूर अनारकली ने लाहौर के उस जश्न में भी अपनी कला का प्रदर्शन किया और उस दिन सलीम ने पहली बार अनारकली को देखा और उसके हुसन और सादगी को देख हो उस पर फिदा हो गए हम झाले…